नमस्कार दोस्तों, एक क्वेश्चन है जो आपको बार बार परेशान कर रहा है और जिसमें समय सबसे ज्यादा लग जा रहा है। ऐसे क्वेश्चन को सबसे आसान तरीका बता रहे हैं कैसे सॉल्व करेंगे। आप पहले इसको देखिए और उसके बाद आपको समझ में आएगा कि इसमें आपको क्या लाना है, फाइव लाना है। इस पे जरा ध्यान फोकस करेंगे तो आपको साफ साफ दिख रहा है कि ये दोनों आपस में खत्म हो जाएंगे। आपने कहा ठीक है। अब इसको कम करना हो तो कैसे करोगे? तो सिंपल सी बात है, अगर इस मल्टीप्लाई के जगह हम खुद से क्या कर दें, डिवाइड कर दें, तो यहां वैल्यू वन हो जाएगी और डिवाइड के जगह मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या हो जाएगा, वन में मल्टीप्लाई करोगे फाइव का फाइव हो जाएगा, ये जीरो हो गया, जीरो में फाइव जोड़ोगे फाइव आ जाएगा। अब कहानी समझ में आ रही होगी कि किसी भी कंडीशन में जो रिजल्ट लाना है उसी को हमें फोकस करना होता है और उसको फोकस करते हुए बस देख लेंगे कि संख्या से बड़ा वैल्यू लाना है या संख्या से छोटा वैल्यू लाना है, उसी के अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि बड़ा लाना है तो प्लस करेंगे या मल्टीप्लाई करेंगे, या छोटा लाना है तो माइनस करेंगे या डिवाइड करेंगे। तो कहानी साफ साफ समझ में आ गई कि इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो इन दोनों के डिवीजन की वजह से यहां पर वैल्यू वन हो जाएगी, वन मल्टीप्लाई फाइव हो गया, फाइव में एक का मल्टीप्लाई कर दोगे भैया फाइव हो जाएगा, और ये दोनों आपस में क्या हो गए, कट गए, फाइव रिजल्ट आ गया। मतलब डिवाइड को मल्टीप्लाई चेंज कर देंगे, मल्टीप्लाई को डिवाइड कर देंगे, B is the right answer. बात समझ में आई? तो ऐसे ही शॉर्ट ट्रिक्स ढेर सारे चैप्टर के देखने के लिए आप ज्वाइन करिए WIN Classes. क्लियर? आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।